दर्शकों नमस्कार, प्रभाग की बात आपके साथ इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट संजय मिरे और आज बीसीएन के स्टूडियो में प्रभाग की बात आपके साथ इस कार्यक्रम के आज के हमारे मेहमान मेहमान हैं अल्का ताई पोपटकर। अल्का पोपटकर इनके बारे में बता दूं कि आम आदमी पार्टी की तेज तर्रार कार्यकर्ता है और आने वाले जो चुनाव होने जा रहे हैं मनपा चुनाव में, इस उस चुनाव के लिए वे अपने आप को कितना मजबूत की हुई है और क्या उनकी रणनीति रहने वाली है, और ख़ास तौर पे प्रभाग 21 में आप आती हो तो प्रभाग 21 की क्या समस्याएं हैं, ये तमाम बातें जानेंगे और हम सीधा रुख करना चाहेंगे आज के हमारे मेहमान अल्का पोपटकर इनसे। अलका जी, सबसे पहले आपका प्रभाग की बात आपके साथ इस कार्यक्रम में स्वागत है।
Thank you Sanjay ji.
मैं अलका जी से हम बातचीत तो जरूर करेंगे दर्शकों, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अलका जी का एजुकेशन काफ़ी अच्छा हुआ है और इनका जन्म भी nagpur में हुआ है। बचपन से ही कुछ करने की चाहत इनके मन में थी, समाज की सेवा करने का इनका एक अपना एक जुनून है इनके ऊपर में, और उसी के चलते इन्होंने 2013-14 में आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर ली है। 2022 अब शुरू है और पिछले कई वर्षों से इन्होंने लगातार आंदोलन किए हैं। सीधा रुख करेंगे अलका जी के पास। अलका जी, ये बताएं कि आप अच्छी पढ़ी लिखी थी, आप संगीत और नृत्य क्षेत्र में काफ़ी महारत आपको हासिल है, आप उस क्षेत्र में न जाते हुए इस राजकारण में कैसे आई?
जी। जी सर, ये मुझे बचपन से ही बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मुझे लोगों की सेवा करने का और लोगों को रोज़गार देने का मुझे बहुत ही आनंद मिलता था तभी भी।
कैमरा।
तो मैं, मैंने ये सोचा कि मैंने जब सोशल एक्टिविटीज़ किया तो क्यों ना जब हमें अच्छा प्लेटफॉर्म मिल रहा है और हमें अपने जो हम अभी तक जो कार्य करते आए हैं उसके लिए हमें बहुत अच्छा एक राजनीति क्षेत्र मिल, जो मिला है हमें आम आदमी पार्टी के रूप में। तो मैंने फिर 12-13 में बहुत मेरा मन था कि मुझे आम आदमी पार्टी ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि जो कार्य हम लोगों के लिए कर रहे हैं इनडायरेक्टली देखा जाए तो नेताओं को वो कार्य करना चाहिए। और इसीलिए मैंने आम आदमी पार्टी को ज्वाइन किया कि जो मैं सोशल एक्टिविटीज़ में जो मैं इतने सालों से काम कर रही थी, तो अब मैं अगर एक कॉरपोरेटर के लेवल में, एक आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता के लेवल में अगर मैं काम करूँगी तो वो मुझे ज़्यादा बेनिफिट देगा और मैं लोगों को जो मुझे बेनिफिट मिलेगा मैं वो लोगों तक पहुँचा पाऊँगी। इसलिए मैंने आम आदमी पार्टी भी ज्वाइन किया। और एक बात मैं ये कहना चाहूँगी सर आपको, आपके चैनल के माध्यम से, कि जो आम आदमी पार्टी लोगों के मूलभूत अधिकारों को लेकर जो कार्य करती है उसमें सभी ने ही उनमें सहमति रखना चाहिए। और आम आदमी पार्टी मेरे लिए बहुत अच्छा एक प्लेटफॉर्म है और मैं उसे हमेशा उसको आगे ले जाऊंगी आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में।
तो दर्शकों, आपने देखा कि अलका जी ने जिस प्रकार से बताया कि वे पार्टी में कैसी आई, जिसे कुछ करने की चाहत होती है उनके जीवन में उजाला होता है और जिन्हें कुछ नहीं करना है उनके जीवन में अंधेरा सा होता है। मगर इस समाज के लिए, देश के लिए और लोगों के लिए दिन रात काम करने का और उनको पूरी मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराने का काम, उनके न्याय के लिए लड़ने का काम अलका जी लगातार पिछले कई वर्षों से कार्यकर्ता के रूप में कर रही हैं। अलका जी, मुझे ये बताइए कि आप जिस प्रभाग में रहती हो इक्कीस में, सब खासतौर पे कौन-कौन से इलाके उसमें सम्मिलित होते हैं?
जी सर, जो प्रभाग 21 है, पहले वो प्रभाग 9 था, अभी वो 21 हो गया है अभी नए रूल्स के हिसाब से।
जी।
तो उसमें गड्डी गोदाम, मोहन नगर, खलासी लाइन, गार्ड लाइन और गोवा कॉलोनी, सदर, सदर का भी उसमें काफ़ी स्लम एरिया है, थोड़ा बहुत उसमें गोंड मोहल्ला भी आता है और फिर वसंतराव नाइक उसमें एरिया है और उसमें कुछ सिविल लाइंस का भी पार्ट है। तो जो मोहन नगर गड्डी गोदाम का जो एरिया है वो बहुत ही स्लम में है और वहाँ पे बहुत ही लोगों को दिक्कत है सर। वहाँ पे साफ़ सफाई के नाम पे तो कुछ भी नहीं है और वहाँ पे गटर लाइन की समस्या बहुत है। वहाँ बच्चों को खेलने के लिए उतना मैदान नहीं है। वहाँ पे लाइब्रेरी है बट बहुत छोटी लाइब्रेरी है और उसमें जो फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, हमें स्टडी मटेरियल जो होनी चाहिए वो वहाँ नहीं है। और वहाँ के लोगों का जीवन बहुत ही दयनीय है सर, क्योंकि मैं अभी वहाँ डेढ़ दो साल से भी मैं काम करती हूँ और मेरी वो जन्मभूमि भी है और वो मेरी कर्मभूमि भी है। और वहाँ पे जो स्कूल है सर, वो स्कूल भी वहाँ पे इतने बुरी जर्जर हालत में है सर कि लिटरली हम जब देखते हैं एज अ टीचर, मैं भी एम ए बी एड हूँ तो मुझे पता है कि टीचिंग के क्षेत्र में जब हम स्कूल को ऐसा देखते हैं तो हमें बहुत बुरा लगता है। और मैं बिल्कुल चाहूँगी कि मैं आगे चल के शिक्षा के क्षेत्र में ज़रूर मैं वहाँ के जो स्कूल से जो बंद पड़ी हुई है उसको मैं आगे ले जाऊँगी और मैं पूरे पूरा प्रयास करूँगी सर कि वहाँ के जो स्कूल का जो प्रीमाइसेस है उसको मैं डेवलप करूँ सर।
बिल्कुल अलका जी, जिस प्रकार से पता है कि समस्या का कितना अंबार उस प्रभाग क्रमांक 21 में लगा है, जो कि पुराना प्रभाग क्रमांक 9 था।
जी।
तो 21 के अंदर में जो समस्या को अंबार है, खास तौर पे वहाँ पे गटर लाइन की बड़ी समस्या है।
जी।
जब हम हमारे कैमरा पर्सन के साथ जब रिपोर्टिंग करने उस गड्डी गोदाम परिसर में गए तो वहाँ पे लोग हमसे आके मिले और लोगों ने भी बार बार वहाँ के नागरिकों ने ये शिकायत की कि वहाँ गटर लाइन की बड़ी समस्या है।
जी। जी। जी।
कई बार कई अधिकारियों को, कई पार्षदों को ज्ञापन दिया है, बावजूद उसके काम नहीं हुआ है।
जी।
तो यदि आप चुन के आओगी तो यकीनन आप काम करोगी और उसी के लिए आप खड़ी हो, ऐसा आपका मानना है। अलका जी, मेरा दूसरा सवाल ये था कि राजकारण तो ये पार्टी का अलग होता है, मगर जब कोई अच्छा कामकाज करने जब आप जाती हो या आंदोलन के दौरान आपको किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है, क्या लोगों का सहयोग मिलता है या फिर आपके लिए लोगों का विरोध कायम रहता है?
जी। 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 जी सर, स्टार्टिंग में जब मैंने रिप्रेजेंट किया अपने आप को लोगों के सामने कि मैं आम आदमी पार्टी की कार्यकर्ता हूँ, तो लोग मुझे दूर दूर से ऐसे देखते थे। मैं जो भी जैसे मेरे जो पुराने भी रिलेशंस है, तो जब मैं उनको बताती थी कि मैं आम आदमी पार्टी की कार्यकर्ता हूँ, तो वो मुझसे बात तो अच्छे से करते थे और फिर बाद में वो कहते थे कि आ, फिर जैसे जैसे चुनाव का टाइम सामने आया तो जो अपोजिशंस वाले बीजेपी है, कांग्रेस है, जो भी दूसरे भी पार्टीज़ के हैं, तो फिर वो धीरे धीरे मुझे अप्रोच करने लगे कि आप क्यों आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता बने, आप क्यों आम आदमी पार्टी में गए हो, आप वो तो न्यू पार्टी है, वो तो कुछ इतना ग्राउंड लेवल पे उनका काम नहीं है।
माझ्याकडे पहा ना। हाँ।
तो मैंने एक ही चीज़ बोला है कि कोई भी चीज़ तो नहीं होती है, जब हम अच्छा कार्य करेंगे तो नेचुरल है कि वो भी आगे जाएगा। और जब मैंने डेढ़ दो साल से कंटिन्यू काम किया तो आज वही लोग मुझे भी कहते हैं कि बिल्कुल आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हमें अप्रिशिएट भी करते हैं और वो खुद ही हमें आगे से आगे कहते हैं कि आम आदमी पार्टी बहुत अच्छा काम कर रही है, सभी सेक्टर में अच्छा काम कर रही है, एजुकेशन में, हेल्थ में और भी जो लोगों के मूलभूत आवश्यकता है, तो बहुत अप्रिशिएट मिलता है सर। और धीरे धीरे काफ़ी लोग अच्छा हमें भी कांटेक्ट करते हैं और हमको भी जुड़ते हैं सर आके। तो ये एक सेटिस्फेक्शन भी है कि हम बहुत अच्छे पार्टी से जुड़े और हम बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं।
बिल्कुल, जब भी इस देश में कोई नई पार्टी आती है तो उनके ऊपर में प्रश्न चिन्ह सा लगा रहता है, उनके कामकाज कैसे होंगे, क्या वे कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। क्योंकि यदि मैं भारत के लोकतंत्र की बात करूँ और भारत में जितनी पार्टियां हैं, जो राष्ट्रीय पार्टियां हैं, वे अपने आप में समंदर जैसे हैं। ऐसे में कोई नई जब पार्टी आती, आती है तो क्या वे पूरी तरह से कामकाज पर कर पाएगी या नहीं, ये तमाम बातें आती है। और आम आदमी पार्टी के बारे में भी शुरू के दौर में ये धारणा थी, मगर अरविंद की जैसे अलका जी ने बताया कि दिल्ली में उनका जो कामकाज है वो पैटर्न क्या आप अपने महाराष्ट्र, विदर्भ, nagpur में भी इम्प्लीमेंट करना चाहती हो?
जी। जी सर, डेफिनेटली हम कॉरपोरेट लेवल पे आज अगर आते हैं एनएमसी के चुनाव में, तो जो भी दिल्ली के तर्ज पे जो केजरीवाल साहब ने जो दिल्ली में कार्य किया है, तो हम ज़रूर स्कूल और शिक्षा, हेल्थ और जो भी और भी बहुत सारे स्वच्छता को लेकर ज़्यादा उन्होंने कार्य किया है दिल्ली में, हम वो सब यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे सर। और डेफिनेटली हम अच्छा लोगों को जो उनकी आवश्यकता है उसको हम पूर्ण करेंगे सर।
बिल्कुल, जब भी किसी न्याय अधिकार की बात होती है या हमें किसी को न्याय देना होता है तो हमारे हाथ में पावर होना चाहिए।
जी।
यदि एक जनरल पर्सन जो होता है उनकी चाहत बहुत होती है, लोगों की समस्या छुड़ाने के लिए वे बेताब रहते हैं, बावजूद उसके कि उनके हाथों में अधिकार नहीं होता।
जी।
और अधिकार या वे डेजिग्नेशन नहीं होने के कारण, या यूं कहें कि जैसे विधायक हो, सांसद हो या पार्षद हो, ये जब तक ये पावर नहीं आ जाता या ये पोस्ट उन्हें हासिल नहीं होती तब तक वे चाह कर भी काम नहीं कर सकते।
जी।
और इसी के लिए आज आम आदमी पार्टी की तेज तर्रार उम्मीदवार के रूप में अल्का पोपटकर खड़ी है। यदि वे चुन के आती है तो यकीनन वे 100% लोगों के काम करेगी, ऐसा विश्वास उनने जताया है।
जी।
अलका जी, जब आप प्रभाग का रोजाना दौरा करते हो, हमने कई बार देखा है लोग आपको जो शिकायत करते थे क्या पहले के जो पार्षद चुन कर आए हैं, क्या उन्होंने काम काज नहीं किया है?
जी। जी। सर उन्होंने हंड्रेड परसेंट तो हम नहीं बोल सकते हैं, हंड्रेड परसेंट में उन्होंने सिर्फ ट्वेंटी परसेंट या ट्वेंटी फाइव परसेंट कार्य किया है, वो दिखता है, लेकिन बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट उन्होंने कोई ग्राउंड लेवल पे काम नहीं किया है, जिससे वहाँ की जनता बहुत नाराज़ है सर। और अभी तो अभी चुनाव आएगा तो हम भी जो हमने कार्य किए वो भी जनता देख रही है, और जो पहले के जो कॉरपोरेटर्स हैं उन्होंने जो कार्य किया वो भी अभी जनता देख ही रही है, तो जनता ही सब सामने देखेंगे सर।
बिल्कुल। और अलका जी ये बता कि जैसा corona का कार्यकाल आया, कई लोगों के मौत हुई, कई लोग संक्रमित हुए, नए नए वेरिएंट्स, नए नए रोगों का प्रचार और प्रसार हुआ था।
जी। जी।
उस दरमियान लोगों की जो एक रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी थी वो खतरे में पड़ गई थी, लोग भूखे प्यासे थे।
जी। जी।
और उस समय में आपने जो लोगों को एक हाथ उनके साथ में जो बढ़ाया, उनको जो खाने की जो सामग्री उनको जो वितरित की, उसके बारे में क्या कहना चाहोगे?
जी।
corona कार्यकाल में आपने लोगों को क्या क्या मदद की थी?
जी सर, corona काल तो बहुत ही महामारी के रूप में हमारे सामने आया सर। आ, हमारे आम आदमी पार्टी के तरफ से हमने एक कैंपेन स्टार्ट किया था सर, उसमें ऑक्सीमीटर करके एक हमारा प्रचार प्रसार था। उसमें हम घर घर जाके जो स्लम के एरियाज़ है वहाँ पे जाके सर हम उनको ऑक्सीमीटर जो आपका ऑक्सीजन लेवल जो कितना है वो दिखाता था, तो हम उनको अवेयरनेस देते थे।
जी।
और जिनका ऑक्सीमीटर ऑक्सीजन लेवल कम रहता था हम उनको सजेशन देते थे कि आप पास के डॉक्टर के पास जाइए और अपना ट्रीटमेंट कराइए, या आप एनेमिक है, वीक है, तो हम उनको थोड़ा बताते थे। और corona काल में सेकेंड टाइम जब महामारी आई तब हमने काफ़ी गरीब लोगों को जो फिज़िकली हैंडीकैप भी थे और जिनकी परिस्थिति नहीं थी, जिनके पास बिल्कुल भी आजीविका उनकी बिल्कुल चरमरा गई थी, ऐसे लोगों को सर हमने राशन प्रोवाइड किया।
जी।
और मैंने डेढ़ से दो सौ लोगों को भी हमने जितना हमसे जमा हमने उतने लोगों को प्रोवाइड किया सर राशन। और भी काफ़ी जि, जि, जिनको बुक्स लग रहे थे, कॉपी या जो भी उन्होंने हमसे हेल्प मांगी, हमसे जितना हुआ सर हमने उनकी मदद की सर।
कौन कहता है कि आसमां में सुराग नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। जिसे कुछ करने की चाहत है उनके जीवन में उजाला होता है। ये मैंने शुरू के दौर में भी कहा था। corona कार्यकाल में जिस प्रकार से अल्का पोपटकर और उनके तमाम कार्यकर्ताओं ने जो कामकाज किया है वो काफ़ी सराहनीय है। और अलका जी, मेरा एक ऐसा मैं जब उस दिन गया था रिपोर्टिंग करने, तो प्रभाग के आपके प्रभाग 21 के जो मतदाता हैं, वहाँ के जो नागरिक हैं, वे मुझसे मिले और उन्होंने आपको ढेर सारी बधाइयाँ दी थी।
जी। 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 जी, thank
रोजाना आपके मिलने का लोगों का तांता लगा रहता है, बधाइयों का तांता लगा रहता है, उसके बारे में क्या कहना चाहोगे?
जी।
क्या आप कितनी खुशी होती है मन में आपके?
सर जैसे कि वहाँ के जो लोग हैं वो मुझे जानते हैं और एक बहुत अच्छी बात है कि मैं उनके सामने उनकी बच्ची हूँ और वो मुझे एक एक घंटा आधा आधा घंटा मुझे खड़े रह के सजेशन देते हैं।
जी।
उनको लगता है कि मैं पॉलिटिकल लाइक मीन्स ये फ़ील्ड में मुझे बहुत नॉलेज गेन करना चाहिए और वो बात भी सही है।
जी।
तो वो जो भी मुझे नॉलेज देते हैं सर तो मैं बहुत अच्छे से वो सुनती हूँ और अपने बड़े हैं वो तो वो जो भी मुझे बताते हैं या जो भी मार्गदर्शन देते हैं सर, मैं उसको बिल्कुल माइंड में रखती हूँ और उसको जब मैं ग्राउंड लेवल पे जाती हूँ तो मैं उसको इम्प्लीमेंट करती हूँ सर। और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि हमारे जो भी बड़े बुज़ुर्ग हैं वो भी मुझे बहुत अप्रिशिएट करते हैं और बोलते हैं कि आप आगे आओ और बहुत अच्छी बात है, हमारी बच्ची आगे आ रही है और अच्छे पढ़े लिखे लोगों ने, अच्छे विचार के लोगों ने, आम आदमी पार्टी के जो लोग हैं ये इसमें सारे लोग अच्छे वेल एजुकेटेड है, वेल क्वालिफाइड है, तो ऐसे लोगों की बहुत राजनीति में ज़रूरत है और वो मुझे हमेशा अप्रिशिएट करते हैं, मुझे मेरा मोटिवेशन बढ़ाते हैं, मेरा मॉरल भी बढ़ाते हैं और कहते हैं कि बिल्कुल आपने आगे जाना चाहिए और मेरे फ्यूचर के लिए मुझे ऑल द बेस्ट कहते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है। उससे मुझे प्रेरणा मिलती है सर कि मैं और अच्छा कार्य करूँ और हमारे लोगों के लिए अच्छा काम मैं कर सकती हूँ, तो मुझे शक्ति भी मिलती है और मैं आगे कार्य करती हूँ सर।
बिल्कुल, इन्हें शक्ति भी मिलती है, लोगों का सहयोग भी मिल रहा है। अलका जी, एक बात मुझे ये कहनी थी कि ये तो लोगों का प्यार है, लोगों का शुभकामनाएँ, बधाइयों का तांता लगा रहता है, लोग बड़े चाहते हैं आपको।
जी। जी।
उस प्रभाग की एक नई तेज तर्रार उम्मीदवार के रूप में जैसी आप खड़ी होने की अंदेशा उन्हें हुआ तो वे काफ़ी खुश नजर आए।
जी। जी। जी।
एक तरफ नागरिक खुश नजर आ रहे तो वहीं आप खड़े होने से विरोधियों के पांव के नीचे की जमीन खिसक गई है क्या?
जी। जी।
क्या कहना?
जी, एक छोटा सा मैं एग्जांपल देना चाहूँगी। हमारा गड्डी गोदाम में एक मटन मार्केट है जो काफ़ी पुराना है सर। वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गंदगी और बहुत स्मेल आता है वहाँ पे और मच्छर और डेंगू और वहाँ पे काफ़ी बीमारियों का भी हमें प्रॉब्लम्स है वहाँ के लोगों का, स्थानिक लोगों का।
जी। हम्म।
उन्होंने काफ़ी वहाँ पे प्रयत्न किया और बीजेपी, कांग्रेस और दूसरे भी पार्टीज़ के लोगों ने वहाँ पे काफ़ी बोला कि नहीं नहीं हम करेंगे। जब मैंने वहाँ वीडियो बनाया और मैंने वहाँ पे जब लोगों से बात किया, वहाँ का वीडियो बना के थोड़ा मैंने सॉल्व करने का प्रयत्न किया तो मेरे पास आए ये सभी और उन्होंने मुझे काफ़ी बोला कि नहीं नहीं हमने तो इतने सालों से यहाँ के लिए प्रयत्न किया है लेकिन यहाँ कुछ होने वाला नहीं है और काफ़ी मुझसे बातें भी की उन्होंने।
हम्म।
बट मैंने बोला कोई बात नहीं, अभी तक आपने किया, अब मुझे थोड़ा टाइम दीजिए तो मैं वो ज़रूर करूँगी। और फिर मैंने डेपुटेशन दिया, हमारे जोशी सर पहले थे, फिर बाद में उनके पास में हुमने सर आए हैं जी, मंगलवारी जोन के।
या एडिशनल कमिश्नर राम जोशी, या। जी जी।
फिर उनके सहायता से फिर हम उनको हमने डेपुटेशन दिया हमारे आम आदमी पार्टी के तरफ से और उन्होंने वो संज्ञान में लिया और फिर वहाँ का काम शुरू हुआ और हमें बहुत सेटिस्फेक्शन हुआ कि वहाँ के लोगों को थोड़ी राहत मिली और भी हम आगे आएंगे तो वहाँ के डेवलपमेंट के लिए हम ज़रूर प्रयत्न करेंगे सर।
अलका जी, चुनावी संग्राम जब शुरू होता है तो चुनावी इस अखाड़े में कई उम्मीदवार आते हैं, चुनाव में खड़े होते हैं।
जी।
हर पार्टी की बात मैं कर रहा हूँ, बड़े-बड़े लोगों से लुभावने वायदे भी करते हैं, आश्वासनों की तो खैरात बट्टी है, उनके मैनिफेस्टो से लेके जाहिरनामा से लेके सब बड़ी-बड़ी बातें होती है, मगर हकीकत तो यह है कि कई ऐसे पार्षद हैं जिनका चेहरा आज तक लोगों ने देखा भी नहीं है, कभी उन्हें विजिट भी नहीं किया, कभी पार्षद जाते नहीं, उनकी समस्या को छुड़ाते नहीं।
जी। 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 जी।
कहने का तात्पर्य है कि वे लोग जैसे आश्वासन देते थे तो उन्होंने अपने आश्वासन पे खरे नहीं उतरे।
जी। जी।
आज लोगों को आश्वासन नहीं बल्कि वचन चाहिए, काम करने वाला एक ऐसा योद्धा चाहिए, उनका एक माँ-बाप जैसा एक उम्मीदवार चाहिए।
जी। जी।
आप दर्शकों को क्या वचन देती हो, यदि आप चुन के आती हो तो अपने प्रभाग के लिए क्या करना चाहोगी आम आदमी पार्टी की ओर से?
जी सर, सबसे पहले तो आपके BCN NEWS के माध्यम से मैं बताना चाहूँगी कि जब मैं ग्राउंड लेवल पे काम करती हूँ तो जो पहले की राजनीति जो बना के रखे है कॉरपोरेटर्स लोगों ने, तो पाँच सौ रुपये में और बहुत सारे ऐसे इन्होंने भ्रष्टाचार वहीं पे ज़मीन ग्राउंड लेवल पे करके रखा है कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपका वोट आप बेच दे रहे हो। मैं सीधा कहती हूँ कि मुझे जब मेरी रैली रहेगी, मेरा प्रचार प्रसार रहेगा हमारे आम आदमी पार्टी का, तो हम कृपा करके आप हमें वो 200 और 500 रुपये हम आपको देकर हम हमारे रैली में नहीं लाएंगे। ये मैं पहले ही अपने भाषण में, अपने सभा में बोल देती हूँ।
जी।
आपको आना है, आप मोस्ट वेलकम हैं, आप आइए, हम आपको चाय दे सकते हैं, नाश्ता दे सकते हैं, उसके अलावा हम आपको कुछ नहीं दे सकते। आप आइए, आपके पेट्रोल का पैसा भी आप खुद ही लीजिए, क्योंकि आप, आपको चाहिए कि देशभक्ति कैसे जगेंगी आप में। जब आप पाँच सौ रुपये में देश के लिए अगर आप बिक जाते हो तो ये राजनीति हमें नहीं करना है सर।
राइट।
और मैंने आज तक आ, मेरे हमें नहीं चाहिए पचासों की संख्याओं में भीड़। हमारे पास जो भी पांच हमारे कार्यकर्ता रहेंगे वो दिल से करेंगे और हम पूरे विश्वास से अच्छे से कार्य करेंगे। और हमने वही कहा है कि आप पाँच सौ रुपये में बिक जाते हो, हम आपको पाँच सौ रुपये नहीं दे सकते हैं, लेकिन हम आपके पा-, पाँच हज़ार का, दस हज़ार का, बीस हज़ार का, पचास हज़ार का कार्य हम आपका फ्री में कर देंगे। तो ऐसा ये मेरा वचन है। और मैंने आज तक जितने भी आंदोलन किया है, हमने डेपुटेशन दिया है, लोगों के लिए कार्य किया है, हमने उनसे कभी भी पच-, पाँच रुपये, पचास रुपये या सौ रुपये हमने कभी उनका पेट्रोल से भी नहीं मांगा है, बल्कि हम हमारे तरफ से हम जितना अफोर्ड कर सकते हैं हमने अफोर्ड किया है। हमने जनता से कभी किस पैसे नहीं लिया है सर। तो ऐसे ही जनता को भी अपने वोट का अधिकार होना चाहिए और उनको समझना चाहिए कि हम बिकाऊ नहीं हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। अ, अलका जी, मेरा यही, यही एक सवाल था कि प्रभाग 21 की जहाँ बात आती है, मोहन नगर हो, खलासी लाइन हो या गड्डी गोदाम हो, वहाँ जो समस्याओं का अंबार है, चुन के आने के बाद आप समस्या का अंबार को कैसे हैंडल करोगी या कैसे उसके ऊपर में अमल करोगी कि जल्द से जल्द लोगों को न्याय मिले?
जी। जी। जी सर, सबसे पहली बात तो वहाँ पे है गटर लाइन, सीवर लाइन का जो भी वहाँ प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे काफ़ी हर एक गली में, हर एक आप जो भी पॉकेट में वहाँ जाएँगे वहाँ पे ये प्रॉब्लम्स है और मैंने उसका काफ़ी अच्छे से सर्वे किया है।
जी। या। जी।
तो मेरे तो सबसे पहले यही प्रयत्न रहेगा सर कि उसको हम एक सिस्टमेटिक प्लानिंग बनाएंगे।
जी।
जो सेंट जॉन्स के सामने का जो नाला है वो काफ़ी सालों से वहाँ पे गंदगी है।
हाँ।
पहले हम जब छोटे थे सर तो हम वहाँ पे छोटे छोटे फ़िश और वो मेंढक के बच्चे, हमें इतना ट्रांसपेरेंट था वहाँ का वाटर कि हमको दिखता था, हमको लगता ही नहीं था कि ये नाला है, हम बचपन में उसको नदी बोलते थे। यानी नदी जैसा ही उसका पानी था, हम नीचे उतर भी जाते थे सर।
जी जी जी।
अभी तो हम वहाँ से गाड़ी क्या, हम ऐसे बाजू से भी नहीं जा पाते। तो आज यहाँ वहाँ की जो परिस्थिति है वो नाले की, वहाँ ऐसी परिस्थिति दिखाई देती है, बहुत दुख होता है। बट कोई बात नहीं, अभी हम जब आएंगे तो उसको हम सिस्टमेटिक प्लानिंग से और उसको वो होता है सारी चीज़ें, सिर्फ मंशा होनी चाहिए और उसको हम अच्छे से करेंगे। वो एक वहाँ का बहुत बड़ा वहाँ का एक मुद्दा है। और जो घरों के वहाँ पे जो घर है, वहाँ के जो पीछे के जो गटर लाइन्स है, वहाँ पे भी सर बहुत कचरा है और वो वहाँ का लाइन जो है पानी जाने का वो क्लियर नहीं है, वहाँ पे भी उनका काफ़ी प्रॉब्लम है सर। तो सबसे मेन मुद्दा तो वहाँ पे साफ़ सफाई को लेकर है, जिससे कि हमारा हेल्थ भी ख़राब होता है, तो उस पर हम ज़्यादा काम करेंगे सर।
बिल्कुल। और लोकतंत्र में जीने वाले जीने वाले लोगों के साथ मतदाताओं के लिए भद्दा मजाक होता है। देश को आज़ादी मिले आज चौहत्तर पचहत्तर वर्ष का कार्यकाल हो चुका है, बावजूद उसके कि जब भी मतदान की बात आती है तो मतदाता 200-500 रुपये में या एक छोटे से शराब की बोतल में या एक कंबल में खुद को बेच देता है। ये लोकतंत्र की सबसे बड़ी हार है। आज़ादी देश में आज़ाद देश के आज़ाद नागरिकों ने अपने आज़ादी का सही इस्तेमाल करना चाहिए। चुनाव चाहे लोकसभा का हो, विधानसभा का हो या हो फिर स्थानीय स्वराज्य संस्था यानी एनएमसी के चुनाव, चुनाव कोई भी हो, अपने मतदाता का हक उन्होंने अच्छे से उसका यूज़ करना चाहिए। ना ही किसी के बातों में आके, ना ही कोई प्रलोभन लेकर खुद का उन्होंने कामकाज नहीं करना चाहिए, अपने किसी को बेचना नहीं चाहिए। अपने लोकतंत्र की जीत तभी हो सकती है जब इस लोकतंत्र में जीने वाला नागरिक अपने हकों को जानता हो। वो किसी का, किसी के पैसे लेके कतई किसी को मतदान न करे। जो अच्छा कैंडिडेट है, जो अपने कामकाज आता है, जो काम कर सकता है, उन्हें ही उन, उन्हें ही चुन के आप दीजिए। अलका जी, मैं जाते जाते आखिरी इस प्रोग्राम के सेगमेंट में प्रभाग की बात आपके साथ, यह हमारा बहुत ही मशहूर कार्यक्रम है।
जी।
एक सौ अड़तीस प्रभाग के कई ऐसे आमदार पार्षद लोग हैं, यहाँ आ रहे हैं, इनके प्रोग्राम जारी है।
जी।
जाते जाते इस समय में आपका प्रभाग भी हमारे अंडर में आता है, तो प्रभाग 21 की जनता और पूरा भारतवर्ष बड़े गौर से आपको देख भी रहा है और सुन भी रहा है।
जी।
ऐसे को, ऐसे व्यक्तिमत्व के, ऐसे पर्सनैलिटी के लोगों को आप क्या मार्गदर्शन करना चाहोगे चुनाव को लेकर?
सर, सबसे पहले तो संविधान ने जो हमें ये अधिकार दिया है चुनाव का, ये हर एक व्यक्ति के लिए, हर एक दर्जे के व्यक्ति के लिए, हर एक वर्ग के व्यक्ति के लिए, हर एक जाति धर्म के व्यक्ति के लिए बहुत ही स्वाभिमान की बात है सर। तो इसका सभी ने यूज़ करना चाहिए और घर से निकलना चाहिए और सच में जो जो पॉलिटिकल पार्टी आपके हित में सोचती है उनके बारे में आपने सोचना चाहिए। आज से आ, हमने जैसे ज़िंदगी जी लिया है, आज तक हम जीते आए हैं, लेकिन आने वाले जो हमारे हमारा फ्यूचर, हमारे बच्चे रहेंगे तो उन वो हमें पूछेंगे आपने क्या किया।
जी।
तो आप ही के हाथ में, आज हमारे हाथ में है कि हमें हमें हमारे आगे का भविष्य, हमारा देश हमें कैसा बनाना है, तो हम हमारे बच्चों को ये बहुत अच्छा गिफ्ट फ्यूचर के लिए दे के जा सकते हैं। तो मैं यही चाहूँगी कि जो भी वर्ग के लोग हो, बिल्कुल चुनाव में जाके वोटिंग करें और मेरे आम आदमी पार्टी के लिए, आपके आम आदमी पार्टी के लिए भी वोट करें, ऐसा मैं सबसे अपील करना चाहूँगी सर।
बिल्कुल। और अलका जी, आप और तमाम जितने भी जो इस चुनाव में खड़े हैं उन पार्षदों के लिए, जो बनने जा रहे हैं उम्मीदवार जो, उनके लिए यही कहता हूँ, और इस समय में आप हो इसलिए आपको भी कहता हूँ कि हिमालया की है पुकार, हिमालया की है पुकार, बहादुरो बढ़े चलो, बढ़े चलो, बढ़े चलो, आगे सबसे हो चलो।
जी। जी। जी।
तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका जो आज हमारे INBCN के स्टूडियो में आप प्रभाग की बात आपके साथ यह कार्यक्रम में आई।
जी।
तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं।
Thank you Sanjay ji.
तो दर्शकों, आप थे अल्का पोपटकर, जो प्रभाग क्रमांक 21 की गड्डी गोदाम की निवासी है और आम आदमी पार्टी की तेज तर्रार उम्मीदवार है। अगली बार प्रभाग की बात आपके साथ इस कार्यक्रम में फिर नए किसी उम्मीदवार से हम आपको रूबरू करवाएंगे। तब तक दीजिए संजय मेरे को इजाजत। आप देखते रहिए INBCN NEWS nagpur। नमस्कार, नमस्कार मैम।
नमस्कार।